नमस्कार मैं हूदी पक्षरमा और आप देख रहें एंटी विनिश पक्ष देखे इस वक्त मैं गाजियाबाद के जिला MMG हॉस्पिटल में मौजोद हूँ यहां की तमाम खबरे आती हैं कि यहां यह समस्या है मरीजों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है मैं इस वक्त हॉस्पिटल के जो मैन इन चार्ज है मनों चोतरवी दीजी उनके साथ उनसे बाचित करने का प्रियास करूँगा कि आखिर लोगों की समस्याओं को कितन सॉल्व किया है इनोंने और क्या-क्या सो विदाएं दी गई है सर बहुत-बहुत स्वागता है तेंक यू अभी पेसेंट के बहुत भी लाती दिनों से तो जिलादकारी महोदे के आदिशकन पर्लान में टोकन सिस्टम विस्टा कर देगी है पेसेंट चेर पर बढ़ जाते हर प्रदिकी जारे है तो गवर्मेंट से क्या कुछ सपोर्ट मिलता है इस होस्पिटल के क्योंकि बहुत-बड़ा होस्पिटल एजी लेगा उसको कुछ बताएं गवर्मेंट से पूरा सुख मिला है हर तक दभाई आ रही है नहीं दभाई उनको है लोकल पर से बजट आता है यह नहीं है जो खबर है वो बीबुनियाद है अच्छा एक और बड़ी खबर है कि यह जो हॉस्पिटल की बिल्डिंग है वो काफी जरजर हो चुकी विशेशक्यों नहीं उसको घोशित कर दिया कि तोटने चाहिए उस पर क्या गए गवर्मेंट से निर्देश आ गया ह अच्छा एक मैं पॉलिटिकल भी सवाल आप से करना चाहूंगा जो दिल्ली के आमद में पार्टी है वो अपने हॉस्पिटल को बड़ा बड़ा चाड़ा के बताते कि हमारे हॉस्पिटल में ये कुछ मिलता है यूपी के हॉस्पिटल बेकार है उस पर क्या कहना चाहेंग होती है तो बता मजबूरी है नियों सजरी नहीं है बागी सारी सुपदा है कि जो सरकारी हॉस्पिटल है यूपी के बड़े खराब हालत में है नावा पंखे मिलते हैं मरीजों को ना एसी ना कूलर लेकिन दिल्ली को हॉस्पिटल चम-चमाते हुए दिखेंगा आज के टा हॉस्पिटल में काफी तरीकी सुविधाय दी जा रही है जो खबरे हैं हमरी जो सभी भी बात करेंगे कि उनको किस तरीकी की समस्या है आखिर कोविड में क्या हाल है वो मैंने खबर आपको दिखाई है तो इसी तरह की खबरों के लिए आप जुड़े हमारे साथ और देख